तो हमने स्टार्ट किया था B pharmacy third semester physical pharmaceutics में यूनिट नंबर थ्री और जहां पर लास्ट लेक्चर में हमने कवर किया था liquid interface, surface tension, interfacial tension and surface free energy. आज का जो आपका लेक्चर है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर है क्योंकि यहाँ से मेजर क्वेश्चन बनता ही है। यह लेक्चर है measurement of surface tension and interfacial tension और यहाँ से आपको टेन मार्क्स का, कई यूनिवर्सिटीज में फिफ्टीन मार्क्स का क्वेश्चन बनता ही है। लेक्चर ध्यान से सुनना, इसमें कई सारे मेथड है, कई सारे डेरिवेशंस है और काफी इंटरेस्टिंग है। आपको समझना है, आपको रटना नहीं है। अगर आप रटोगे तो आपसे नहीं होने वाला। समझो, समझकर लिखो, अप्लाई करो। चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं।
अगर आपको और लेक्चर देखने हैं तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, और अगर आपको नोट्स डाउनलोड करने हैं पीडीएफ फॉर्मेट में तो आप टेलीग्राम से जुड़िए, वहां पर मैंने आपको व्हाट्सएप के बारे में बता रखा है, व्हाट्सएप ग्रुप के बारे में। आप व्हाट्सएप ग्रुप फीचर से जुड़िए और वहां से आप नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज का लेक्चर।
तो देखो, टॉपिक का नाम से पता लग रहा है, टॉपिक का नाम है method for measuring surface and interfacial tension. मतलब हमें यहाँ पर क्या मेजर करना है, surface tension मेजर करना है और interfacial tension को मेजर करना है। लास्ट लेक्चर में मैंने आपको दोनों बताए थे कि surface tension क्या होती है। मैंने आपको बताया था जो ऊपर का वाटर का मॉलिक्यूल होता है वहां पर डाउनवर्ड फोर्स अप्लाई होता है, और surface tension क्या है, surface tension को हम रिप्रेजेंट करते हैं गामा से। ये मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था, मैं आपको दिखा के ले आता हूँ surface tension एक बार। जिसने लास्ट लेक्चर नहीं देखा वो लास्ट लेक्चर देख लेना। देखो, surface tension को हम गामा से रिप्रेजेंट करते हैं और surface tension is the force per unit length जो कि पैरेलली लगता है। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, वन बाय वन देखेंगे। सबसे पहला मेथड है capillary rise method और ये काफी इजी मेथड है। देखिए क्या करना होता है, कैपिलरी लगानी होती है आपने कंटेनर में। जैसे मान लीजिए यहाँ पर आपके पास कंटेनर है और यहाँ पर कंटेनर में फ्लूइड फिल्ड हो रखा है। यहाँ पर जैसे मान लीजिए वाटर फिल्ड है या कोई भी लिक्विड यहाँ पर फिल्ड है, यहाँ पर है लिक्विड, और यहाँ पर आपने लगा दी है एक कैपिलरी। मैं आपको कैपिलरी लगा के दिखाता हूँ। यहाँ पर आपने एक कैपिलरी लगा दी है, तो अभी होगा क्या, दो बातें आपको ध्यान रखनी है कि जो लिक्विड के मॉलिक्यूल होते हैं, मतलब यहाँ पर जो सेम मॉलिक्यूल्स होते हैं, जैसे मान लीजिए लिक्विड है यहाँ पर वाटर, ओके, अब वाटर के जो मॉलिक्यूल होते हैं वो सेम ही है, वाटर वाटर आपस में भाई भाई है, तो वाटर के सेम मॉलिक्यूल है, और जो सेम मॉलिक्यूल होते हैं वहां पर फोर्स लगता है कोहेसिव फोर्स। जो सेम मॉलिक्यूल होते हैं वहां पर फोर्स लगता है कोहेसिव फोर्स, पर जो अपोजिट मॉलिक्यूल होते हैं या फिर टू डिफरेंट मॉलिक्यूल्स होते हैं वहां पर फोर्स लगता है, और वो फोर्स लगता है एडहेसिव फोर्स। आप देख सकते हैं ये दो डिफरेंट मॉलिक्यूल है, तो डिफ-, दो डिफरेंट मॉलिक्यूल में एडहेसिव फोर्स लगता है और दो सेम मॉलिक्यूल में कोहेसिव फोर्स लगता है।
Okay, adhesive and cohesive. Adhesive force कब लगता है? जब दो डिफरेंट मॉलिक्यूल हो, और कोहेसिव फोर्स कब लगता है? जब दो सेम मॉलिक्यूल हो। ठीक है, आपको यहाँ तक क्लियर है। अभी आप देख सकते हैं कि जो लिक्विड मैंने नीचे फिल किया था वो इस कैपिलरी में ऊपर जा रहा है। मैंने आपको ग्रीन एरो से दिखा रखा है, इस कैपिलरी में वो ऊपर जा रहा है। ठीक है, ये कैपिलरी है, यहाँ पर नीचे लिक्विड है, ये कैपिलरी से ऊपर की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है। पर एक बात बताइए, ये ऊपर कब तक जाएगा? एक लिमिट तक ही जाएगा, क्योंकि ग्रेविटी लग जाएगी ना, और ग्रेविटी की वजह से तो कोई भी चीज नीचे आना शुरू हो जाती है, तो ग्रेविटी की वजह से वो वापस नीचे आना शुरू हो जाएगा। अब एक बात बताइए, ये लिक्विड ऊपर क्यों जा रहा है? ये लिक्विड ऊपर इसलिए जा रहा है क्योंकि जहां पे मैंने कैपिलरी लगाई है वो कैपिलरी ग्लास की है और इसके कुछ मॉलिक्यूल भी हैं। ठीक है, और यहाँ पर नीचे जो लिक्विड है उसके भी कुछ मॉलिक्यूल है, ये लिक्विड है और लिक्विड के भी कुछ मॉलिक्यूल है, और ये मॉलिक्यूल लिक्विड का है और ये मॉलिक्यूल ग्लास का है, और दो डिफरेंट टाइप के यहाँ पे मॉलिक्यूल है। और अभी मैंने आपको बताया कि जब दो डिफरेंट टाइप के मॉलिक्यूल आपस में अट्रैक्ट करते हैं तो उस फोर्स को हम कहते हैं अधेसिव फोर्स। ठीक है, यहां पर लग रहा है अधेसिव फोर्स, और अधेसिव फोर्स किस किस के बीच में लग रहा है? Adhesive force between glass and molecule. जो नीचे लिक्विड के मॉलिक्यूल है और जो ग्लास के मॉलिक्यूल है उनके बीच में यहाँ पर अधेसिव फोर्स लग रहा है। तो एक तो ये वाले मॉलिक्यूल, एक ये वाले मॉलिक्यूल, दोनों के बीच में यहाँ पर अधेसिव फोर्स लग रहा है, जिस वजह से कैपिलरी से यहाँ से फ्लूइड ऊपर जा रहा है। ठीक है, तो कैपिलरी से फ्लूइड ऊपर क्यों जा रहा है? क्योंकि यहाँ पर इन दो मॉलिक्यूल के बीच में फोर्स लग रहा है अधेसिव। मैंने आपको पहले ही बता दिया, दो डिफरेंट मॉलिक्यूल हो तो अधेसिव फोर्स लगेगा, दो सेम मॉलिक्यूल हो तो कोहेसिव फोर्स लगेगा। पर एक लिमिट तक ये लिक्विड ऊपर जाएगा क्योंकि ग्रेविटी कहाँ गई, ग्रेविटी आएगी ना यहाँ पे। ठीक है, चलिए, तो आपको मैंने ये बता दिया कोहेसिव फोर्स क्या होता है, अधेसिव फोर्स क्या होता है। अधेसिव फोर्स लग रहा है between glass molecule and liquid molecule, and gravity की वजह से ये वापस नीचे भी आ रहा है। देखो दो रीजन है नीचे आने के, एक तो ग्रेविटी और दूसरा ये जो लिक्विड ऊपर जा रहा है, जो मैंने एरो ऐसे बता रखा है, जो लिक्विड मैंने ऊपर भेज रखा है, तो लिक्विड का भी तो कुछ वेट होगा, वो वेट भी तो नीचे आएगा। कुछ चीज को आप ऊपर फेंकोगे तो वो नीचे आ रही है, एक तो ग्रेविटी की वजह से, एक उसके मास की वजह से, उसमें वजन है तभी तो वो नीचे आ रही है। तो एक तो लिक्विड का वेट और एक ग्रेविटी। तो एक कंडीशन ऐसी भी बन सकती है जब ये जो अपवर्ड फोर्स है, ये एरो ऊपर कर रखा है, यहाँ पर जो अधेसिव फोर्स लगा था इसकी वजह से ये एरो ऊपर है, यहाँ से लिक्विड ऊपर जा रहा है। तो एक कंडीशन ऐसी भी आ सकती है कि जो ऊपर जा रहा है वो वाला हो गया अपवर्ड फोर्स, और ग्रेविटी की वजह से जो नीचे आ रहा है वो वाला हो गया डाउनवर्ड फोर्स। तो एक कंडीशन ऐसी भी आ सकती है जब अपवर्ड फोर्स डाउनवर्ड फोर्स बराबर हो जाए, दोनों ही फोर्स बराबर हो जाए।
ठीक है, तो ये पहला मेथड है जिसका नाम है capillary rise method. Capillary rise क्यों लिखा है? क्योंकि कैपिलरी के ऊपर चढ़कर आ रही है हमारा लिक्विड, तो राइज हो रहा है, तो दैट्स वाई हमने लिखा है capillary rise, क्योंकि लिक्विड जो है राइज हो रहा है, कैपिलरी के अंदर जा रहा है, ऊपर चढ़ रहा है, so that's why it is known as capillary rise method. Okay, now यहां पर आपको बता रखा है हमें क्या करना है, surface tension और interfacial tension को काउंट करना है, पता करना है। तो अभी तक तो हमने देखा capillary rise method होती क्या है। अब हम देखने वाले हैं कि capillary rise method की मदद से हम किस तरह से surface tension को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए, मैंने आपको बोला है कि दो फोर्स लग रहे हैं, एक हो रहा है अपवर्ड और एक ग्रेविटी और लिक्विड की वेट की वजह से हो रहा है डाउनवर्ड फोर्स, और ये दोनों फोर्स कभी-कभी इक्वल भी हो जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो अपवर्ड फोर्स लग रहा है उसको मैंने डिनोट किया है two pi r gamma cos theta. अब आप बोलोगे ये टू पाई आर कहाँ से आया, गामा कहाँ से आया, कोस थीटा कहाँ से आया, आपने तो अपवर्ड फोर्स के बारे में बात करी थी। तो देखो ये लग रहा है अपवर्ड फोर्स, ठीक है, फोर्स लग रहा है तो मैं एफ से डिनोट करूंगा। तो सबसे पहले तो आप यहां पर ए की जगह एफ कर लीजिएगा, एफ से डिनोट करूंगा। अब ये टू पाई आर कहां से आया, तो जो टू पाई आर है वो सरकमफ्रेंस है हमारे कैपिलरी का। कैपिलरी का जो सरकमफ्रेंस होता है वो होता है टू पाई आर. उसके बाद आपको यहाँ पे दे रखा है गामा, और गामा तो आप सभी जानते हैं surface tension को हम कहते हैं, जो कि हमें पता लगाना है। नेक्स्ट आपको दे रखा है कोस थीटा। अब ये कोस थीटा कहां से आया, आप देख सकते हैं जब भी कैपिलरी में, सपोज दिस इज कैपिलरी और यहां पर लिक्विड जा रहा है, तो जब भी कैपिलरी में लिक्विड जाता है वहां पर कुछ ना कुछ एंगल बनाता है। तो यहां पर हमने कोस थीटा इसलिए लिखा है क्योंकि एंगल का फॉर्मेशन हुआ है। ओके, तो आपको यहाँ पे लिख लेना है upward force equals to two pi r. फिर आपको बता देना है ये टू पाई आर जो है सरकमफ्रेंस है हमारी कैपिलरी का। उसके बाद आपको बताना है gamma, gamma is the surface tension जो कि हमें फाइंड आउट करनी है। और जब भी कैपिलरी में लिक्विड ऊपर जाएगा तो आप देख सकते हैं तरह तरह से एंगल का फॉर्मेशन होता है, तो उसको हमने लिखा है कोस थीटा से। ओके, ये तो हो गया अपवर्ड फोर्स। अब एक फोर्स है जो कि डाउनवर्ड लग रहा है, उसको भी हम देख लेते हैं। तो जो डाउनवर्ड फोर्स लग रहा है वो लग रहा है मास की वजह से, ग्रेविटी की वजह से, ठीक है। तो एम जी एच लिखते हैं हम, मास ग्रेविटी हाइट, और प्लस डब्ल्यू। डब्ल्यू क्या होता है, उसका वेट, जो लिक्विड ऊपर जा रहा है कैपिलरी में वो नीचे आ रहा है, तो क्यों आ रहा है, उसके वेट की वजह से। तो डाउनवर्ड फोर्स क्यों लग रहा है, एक तो M G H, mass into gravity into height, और एक लग रहा है हमारा वेट। क्या लग रहा है, लिक्विड जो ऊपर जा रहा है उसका जो वेट है उसकी वजह से भी वो नीचे आएगा।
तो एम जी एच को मैंने बोला पोटेंशियल एनर्जी विद ग्रेविटी और डब्ल्यू को मैंने बोला वेट ऑफ लिक्विड, ठीक है। और जैसा कि आप सभी जानते हैं डेंसिटी इक्वल टू होता है मास बाय वॉल्यूम, ये आप सभी को पता है। और वॉल्यूम यहाँ पर पाई आर स्क्वायर है। कितना वॉल्यूम है यहाँ पर? जो वॉल्यूम है उसका वो है पाई आर स्क्वायर। तो density equals to mass by volume, volume होता है पाई आर स्क्वायर, तो density equals to mass by pi R square. अब आपने क्या करना है, यहाँ पर, यहाँ पर आपको बता रखा है एम, तो एम निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एम निकालने के लिए हमें इस पाई आर स्क्वायर को इधर शिफ्ट कर देना है। तो जब भी मैं एम निकालूंगा तो मेरे पास आएगा density into pi R square, और डेंसिटी को मैं रो से भी लिख सकता हूँ। तो देखो सिंपल सा है, समझते जाओ और देखते जाओ। सबसे पहले क्या हुआ, density equal to mass by volume होता है, ये लिख दिया मैंने density equal to mass by volume. Volume क्या है, पाई आर स्क्वायर, ये लिख दिया मैंने वॉल्यूम क्या है पाई आर स्क्वायर. अभी मैंने मास निकालना है तो पाई आर स्क्वायर को मैंने डेंसिटी के साथ शिफ्ट कर दिया, तो density into pi R square, ठीक है। और डेंसिटी को रो से लिखते हैं तो rho into pi R square भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं rho into pi R square, ठीक है। तो ये इक्वेशन नंबर टू हो गई, जहां पर हमने देखा डाउनवर्ड फोर्स लग कैसे रहा है। उससे पहले हमने देखा इक्वेशन नंबर वन, जहां पर हमने देखा जो फोर्स लग रहा है वो अपवर्ड लग रहा है, two pi r gamma cos theta. और फिर हमने देखा डाउनवर्ड फोर्स, डाउनवर्ड फोर्स में क्या है, F equals to M G H plus W. उसके बाद हमने देखा डेंसिटी इक्वल्स टू होता है मास बाय वॉल्यूम, तो मास और वॉल्यूम है यहाँ पे पाई आर स्क्वायर, तो ये पाई आर स्क्वायर. अब हमें एम निकालना है तो पाई आर स्क्वायर को इधर शिफ्ट कर दो, तो डेंसिटी को हम लिखते हैं रो से, तो यहाँ पे रो लिख दिया मैंने, या फिर आप इस तरह से बना सकते हैं रो और इंटू पाई आर स्क्वायर. और ये जो ये बनी हमारी इक्वेशन, ये थ्री बनी। तो यहाँ पर हमारी तीन इक्वेशन बन चुकी है। अब यहाँ पे लिखा है put equation three in two, ये जो थ्री वाली इक्वेशन है इसको टू में पुट कर दो, और टू में कैसे पुट करेंगे, एम की जगह रो पाई आर स्क्वायर लिखना है। तो यहाँ पर जो एम है इसकी जगह हम क्या लिख सकते हैं, रो पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ पर आपने क्या करना है, यहाँ पर आपने लिखना है एफ इक्वल्स टू एम की जगह क्या लिख सकते हैं, रो पाई आर स्क्वायर, तो रो पाई आर स्क्वायर और पीछे क्या है यहाँ पर जी एच, तो ये जी एच प्लस डब्ल्यू। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर निकल के आता है rho pi r square g h plus W. ये तीसरी इक्वेशन को हमने पुट कर दिया दूसरी में, और एम की जगह हमने रख दिया रो पाई आर स्क्वायर, बस इतना सा करा। यहाँ पर जो एम था इसकी जगह लिख दिया रो पाई आर स्क्वायर, ये लिखा हुआ है रो पाई आर स्क्वायर, बाकी सब कुछ सेम है, g h g h plus W plus W, बाकी सब कुछ सेम है।
तो एक कंडीशन ऐसी आएगी जैसा कि मैंने आपको कहा था, अपवर्ड जो है डाउनवर्ड के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पर जो डाउनवर्ड फाइनली निकल के आया है वो आया है force equals to rho pi r square g h plus W, और जो अपवर्ड निकल के आया था वो आया था force is equal to two pi r gamma cos theta. तो मैंने आपको बोला था एक ऐसी कंडीशन आएगी जहाँ पर अपवर्ड और डाउनवर्ड दोनों बराबर हो जाएँगे। तो ये अपवर्ड वाला है और यहाँ पे जो निकल के आया है ये डाउनवर्ड वाला है, और दोनों को बराबर करना है हमें, अपवर्ड इक्वल टू डाउनवर्ड। तो यहाँ पर दोनों को बराबर में लिख दिया। सबसे पहली इक्वेशन मैंने ली two pi r gamma cos theta, जो कि यहाँ पर आपको दे रखी है, आप देख सकते हैं two pi r gamma cos theta. और दूसरी इक्वेशन मैंने ली है rho pi r square g h plus W, दोनों को बराबर कर दिया। और जैसे ही बराबर करा, यहाँ पे पाई से पाई गया और एक आर यहाँ पर है और ये आर स्क्वायर है तो एक ही रह जाएगा। तो यहाँ पर फाइनली निकल के आएगा गामा इक्वल टू, अब ये टू को मैं उधर शिफ्ट करूँगा तो डिवाइड में जाएगा, तो यहाँ पर मैंने लिखा है gamma equals to one by two rho g h, और यहाँ पर एक आर बचा हुआ है आर, तो rho g h r plus W. काफी सिंपल है, सिर्फ ये टू को इधर शिफ्ट कर दिया। तो गामा इक्वल्स टू, ये जो गामा है equal to one by two, क्योंकि टू इधर आया तो डिवीजन में आएगा। फिर यहाँ पे आप देखिए रो है, जी है, एच है और एक आर बचा हुआ है, तो rho g h r plus W, ये आपका निकल के आता है फाइनल रिजल्ट। ये आपका डेरिवेशन था, ठीक है। डब्ल्यू का मतलब हो गया वेट, आर का मतलब हो गया रेडियस, एच का मतलब हो गया हाइट, जी का मतलब ग्रेविटेशन, डी का मतलब डेंसिटी और गामा का मतलब surface tension. तो इस तरह से हमने फॉर्मूला डिराइव किया है with the help of capillary rise method, और यहाँ पे हमें इन सब वैल्यू को पुट करने के बाद फाइनली मिल जाएगी surface tension, जो कि हमें पता करना था, और surface tension को हम गामा से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो अपवर्ड फोर्स डाउनवर्ड फोर्स को बराबर कर दीजिए, जिसकी मदद से आपको मिल जाएगा आपका surface tension का फॉर्मूला, और जो कि काफी इजी है। ओके, ये तो एक पहली मेथड हुई जिसका नाम था capillary rise method. Now second method देखेंगे surface tension का पता करने के लिए। तो सेकंड मेथड है Drop count method. काफी इजी मेथड है, बस ध्यान से समझते जाओ। तो देखिए जो Drop count method है वो काफी सिंपल मेथड है। यहाँ पर आपने क्या करना है, स्टेगमोमीटर का यूज करना है, और ये स्टेगमोमीटर जो है यहाँ पर आपको दो लिक्विड लेने हैं। एक लिक्विड इधर ले लिया मैंने और एक लिक्विड इधर ले लिया मैंने। और फिर क्या करना है, आपने सबसे पहले उस लिक्विड में आपने डिप करना है जिसकी surface tension आपको पता हो, ठीक है। तो ये जो स्टेगमोमीटर है इसको आपको डिप करना है इस लिक्विड में, और इस लिक्विड की surface tension आपको पता होगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लगा हुआ है कैपिलरी ट्यूब। तो कैपिलरी ट्यूब की मदद से क्या होगा, ये लिक्विड ऊपर फिल होना स्टार्ट होगा और ये लिक्विड धीरे धीरे ए पॉइंट तक आ जाएगा।
सबसे पहले हमने वो लिक्विड लिया है जिसका surface tension हमें पता है। ये एक ऐसा लिक्विड है जिसका surface tension हमें पता है। उसमें हमने मीटर को लगाया और जैसे ही मीटर को हमने यहाँ पे प्लेस किया, यहाँ पर क्या होगा, जो लिक्विड है वो ऊपर जाना स्टार्ट हो जाएगा इस तरह से, और कहाँ तक आ जाएगा, ए पॉइंट तक यहाँ पर ये आ जाएगा। और उसके बाद आपने क्या करना है, इसके ऊपर यहाँ पर आपको थंब रख देना है और जैसे ही आप थंब रखेंगे, अब ये लिक्विड ऊपर नहीं बढ़ पाएगा, ए तक ही फिल रहेगा। और फिर धीरे धीरे आपने क्या करना है, यहाँ से थंब को रिलीज करना है। जैसे ही आप धीरे धीरे थंब हटाएंगे यहाँ से, यहाँ से जैसे ही आप धीरे धीरे थंब हटाएंगे तो यहाँ पर ड्रॉप गिरना शुरू हो जाएगी और ये लिक्विड नीचे आना शुरू हो जाएगा। तो सबसे पहले सिंपल सी बात है, एक कंटेनर लेना है जिसमें लिक्विड लेना है और वो लिक्विड ऐसा होना चाहिए जिसकी surface tension आपको पता हो। दूसरी बात, जैसे ही आप लिक्विड को प्लेस करेंगे और मीटर लगाएंगे वहां पर, तो यहाँ से कैपिलरी एक्शन के थ्रू लिक्विड ऊपर जाएगा और ए तक आएगा। उसके बाद आपने क्या करना है, ऊपर जो है थंब रख देना है, आपका अंगूठा यहाँ पे लगा देना है और धीरे धीरे आपको अपने अंगूठे को रिलीज करना है। तो जैसे ही आप धीरे धीरे रिलीज करेंगे, यहाँ पर जो लिक्विड ए लेवल तक था वो धीरे धीरे नीचे आना शुरू होगा और यहाँ पर ड्रॉप गिरना शुरू हो जाएगी। तो आपको यहाँ पर पता करना है कि कितनी ड्रॉप गिरी है, नंबर ऑफ ड्रॉप आपको नोट कर लेनी है। जैसे सात ड्रॉप गिरी है, आठ ड्रॉप गिरी है, और ये नंबर ऑफ ड्रॉप्स आपको रिकॉर्ड कर लेनी है। और ये आपको कब तक रिलीज करना है, जब तक ये लिक्विड ए पॉइंट से बी पॉइंट पे ना आ जाए। आपने जो यहाँ पे थंब रखा हुआ है उसको आपको धीरे हटाना है, फिर से लगाना है, धीरे से हटाना है, फिर से लगाना है, ताकि यहाँ पर जो लिक्विड की ड्रॉपलेट्स बने। और कब तक करना है, जब ये लिक्विड जो ए पॉइंट पे था ये बी पॉइंट तक ना आ जाए, खाली हो होकर, तब तक आपको ये सब करना है। तो सबसे पहले तो आपने किसके लिए किया ये, सबसे पहले आपने ये किया जिसकी surface tension आपको पता है उस लिक्विड के लिए। तो आपने पता है surface tension उस लिक्विड की, आपको पता लग गया नंबर ऑफ ड्रॉप कितने गिरे, ए पॉइंट से बी पॉइंट तक आने में नंबर ऑफ ड्रॉप कितने बने वो भी आपको पता लग गया। ये एक तरफ का लिक्विड हो गया। अब दूसरी तरफ के लिक्विड की बात करें तो जो दूसरी तरफ का लिक्विड है ये एक ऐसा लिक्विड है जिसकी surface tension हमें नहीं पता, जिसकी surface tension हमें निकालनी है हमें नहीं पता। और यहाँ पर भी आपको सेम करना है, इस मीटर को आपको यहाँ लगा देना है, कैपिलरी रिएक्शन के थ्रू लिक्विड ऊपर जाएगा, ए पॉइंट तक आएगा, फिर आपने यहाँ पर अपना अंगूठा लगा देना है, थंब लगा देना है, इसको प्रेस कर देना है। फिर क्या करना है, धीरे से थंब हटाना है, तो ये जो लिक्विड ऊपर आया है ये नीचे आएगा, फिर लगा देना है, फिर हटाना है, फिर लगा देना है। तो यहाँ पर ड्रॉप्स बनना स्टार्ट हो जाएगी और ये लिक्विड जो ए पे था वो धीरे धीरे करके बी पे आ जाएगा। तो ये जो लिक्विड है इसकी surface tension तो आपको नहीं पता, पर आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कितनी ड्रॉप बनी, नंबर ऑफ ड्रॉप काउंटेबल है।
जो दूसरा लिक्विड है उसकी नंबर ऑफ ड्रॉप तो आप बता सकते हैं, पर surface tension आपको पता नहीं है, वो फाइंड करनी पड़ेगी। तो हमने क्या करा, दो लिक्विड लिए, एक ऐसा लिक्विड जिसकी surface tension हमें पता है तो उसके नंबर ऑफ ड्रॉप भी हमने पता कर लिए कि ड्रॉप कितने बने, और एक ऐसा लिक्विड जिसकी surface tension हमें नहीं पता पर वहां पर भी हमने नंबर ऑफ ड्रॉप का पता कर लिया कि कितने ड्रॉप बने हैं, क्योंकि ड्रॉप तो अलग अलग ही बनेंगे क्योंकि हर लिक्विड की विस्कोसिटी अलग अलग होती है। ठीक है, तो बड़ा सिंपल सा है, इस मीटर को आपको प्लेस करना है और जो लिक्विड है वो ऊपर फिल होता जाएगा, ए पॉइंट तक फिल होने देना है, थंब लगा देना है, थंब रिलीज करोगे तो ये लिक्विड नीचे गिरेगा और धीरे धीरे रिलीज करना ताकि ड्रॉपलेट की फॉर्म में नीचे गिरे, और ये बी तक आते ही लिक्विड जो ए से बी तक आ जाएगा गिरते गिरते, तो वहां तक आपको बंद कर देना है। ठीक है, और नंबर ऑफ ड्रॉप को काउंट कर लेना है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर मैं बात करूं W की, तो यहाँ पर जो W होगा वो होगा two pi R. Last lecture में नहीं, शायद इसी लेक्चर में मैंने बताया था ना two pi R, last lecture तो बोलने में आ गया। ये देखो टू पाई आर, और ये टू पाई आर होता क्या है, टू पाई आर होता है सरकमफ्रेंस ऑफ द कैपिलरी। तो कैपिलरी यूज कर रहे हैं यहाँ पर, तो ये जो हमने कैपिलरी ट्यूब यहाँ पर लगा रखी है इसका सरकमफ्रेंस है ये, तो circumference of the capillary this is known as two pi R. और यहाँ पर ये जो गामा लिखा है, गामा का मतलब होता है surface tension. क्या होता है surface tension, जो कि हमें फाइंड आउट करनी है दूसरे लिक्विड की, क्योंकि पहला लिक्विड तो हमने ऐसा लिया था जिसकी surface tension हमें पता थी, और दूसरा लिक्विड हमने ऐसा लिया जिसकी surface tension हमें नहीं पता थी। तो ये बात क्लियर हुई है आपको कि यहाँ पर टू पाई आर कैसे आया। जो कैपिलरी थी उसका सरकमफ्रेंस होता है टू पाई आर, इसलिए टू पाई आर लिखा है, और गामा तो हमें पता करना है surface tension दूसरे लिक्विड का। तो फर्स्ट केस में हमने क्या करा, फर्स्ट केस में हमने वो लिक्विड लिया था जिसका surface tension हमें पता है। तो सपोज कीजिए हमने फर्स्ट केस में वाटर लिया था। अब वाटर के केस में हमें surface tension भी पता है और नंबर ऑफ ड्रॉप जो कि गिर रही थी ए पॉइंट से बी पॉइंट तक आने तक, वो भी हमें पता है। ठीक है, तो यहाँ पर हमने लिखा है डब्ल्यू वन, क्योंकि पहले वाले लिक्विड की बात चल रही है, तो टू पाई आर जो कि सरकमफ्रेंस है कैपिलरी का, फिर लिखा है गामा surface tension जो हमें पता करना है, फिर लिखा है एन वन। एन वन का मतलब होता है नंबर ऑफ ड्रॉप्स, कितनी ड्रॉप गिरी है फर्स्ट लिक्विड में, उसलिए हमने लिखा है वन। तो एन वन, एन का मतलब है नंबर ऑफ ड्रॉप कितनी फॉर्म हुई है। ओके, तो यहाँ पर अगर मेरे को surface tension निकालनी है, मतलब गामा निकालना है, और गामा निकालना है तो ये फॉर्मूला कैसे हो जाएगा, गामा इक्वल्स टू डब्ल्यू वन, जो कि ये डब्ल्यू वन है, और बाकी सारा जो भी ये टू पाई आर और एन वन है, इन सबको डिवीजन में भेज दो, तो divide by two pi R N one, क्योंकि हमें अल्टीमेटली निकालना क्या है, गामा ही निकालना है, और जब गामा निकालना है तो ये एन वन को, टू पाई आर को, सबको डब्ल्यू के नीचे भेज दो, सीधी सी बात है।
ये तो हुआ फर्स्ट केस में जब हमने वाटर लिया तो हमने क्या करा, two pi r gamma N one. अब यहाँ पे गामा निकालना है, ठीक है, गामा हमें पता है वैसे फर्स्ट केस में वाटर का, तो हमने यहाँ पे लिख दिया W one upon two pi r N one. अब ऐसे ही सेकंड केस, सेकंड केस में आपको क्या लिखना है, टू पाई आर, क्योंकि ये सरकमफ्रेंस है हमारे कैपिलरी का। फिर यहाँ पर गामा टू लिखा है जो हमें फाइंड करना है, क्योंकि सेकंड लिक्विड का हमें surface tension पता नहीं था, गामा टू हमें फाइंड करना है। फिर यहाँ पे लिखा है N two, number of drops तो हमें पता थी ना सेकंड वाले की, तो लिखा है एन टू। अब हमें क्या फाइंड करना है, यहाँ पर गामा टू फाइंड आउट करना है, तो gamma two equals to W two, ये जो डब्ल्यू टू लिखा है और इसके डिवीजन में क्या किया जाएगा, two pi r N two इसके डिवीजन में जाएगा, तो two pi r N two इसके डिवीजन में आएगा। तो ये हो गया हमारा गामा टू। अब हमारे पास गामा वन है जो कि हमें पहले से ही पता है, और गामा टू हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो एक बात आप सभी को पता है, यहाँ पर आपको मैंने बता रखा है ये एम जी है, ठीक है। जैसा कि आप सभी जानते हैं डेंसिटी इक्वल्स टू क्या होता है, मास बाय वॉल्यूम, ठीक है। ये यहाँ पे लिखा हुआ है density equal to mass by volume, ये रो से डिनोट करते हैं डेंसिटी को हम, तो rho equals to M by V लिखा है, density equals to mass by volume, okay. अब यहाँ पर आपको दे रखा है एम की जगह हम क्या लिखें, तो एक बात बताइए डेंसिटी इक्वल टू क्या होता है, मास बाय वॉल्यूम। डेंसिटी को हम क्या लिखते हैं, रो से, rho equal to mass by volume. अब ये रो और वॉल्यूम को मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या आ जाएगा, एम, तो M equals to rho into volume, ठीक है। तो आपको वही दे रखा है M equals to rho into volume, ये देखिए रो इंटू वॉल्यूम आपको दे रखा है, दे रखा है रो इंटू वॉल्यूम। तो काफी सिंपल सा है, W इक्वल्स टू होता था एम जी, अब एम की जगह हम क्या लिख सकते हैं वो हमें पता करना था। तो हमने देखा density equals to mass by volume होता है, डेंसिटी को हम रो से लिखते हैं, rho equals to M by V, और हमें एम को अलग से लिखना है तो डेंसिटी वॉल्यूम को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो एम आ जाएगा, तो एम की जगह हम क्या लिख सकते हैं, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, ठीक है। तो यही हमने वही करा है कि जो एम था उसकी जगह हमने क्या लिख दिया, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, और डेंसिटी को रो से लिखते हैं इसलिए रो लिखा हुआ है यहाँ पे, और जी का जी, ठीक है। तो ये हुआ फर्स्ट केस में जब हमें पता था कि surface tension क्या है, ये हुआ सेकंड केस में जब हमें पता नहीं था कि surface tension क्या है, और W equals to M G होता है और एम की जगह हमने लिख दिया है रो इंटू वॉल्यूम, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो W आया है जिसमें हमने लिखा है rho into volume into G, इसको हमें मेन इक्वेशंस में पुट कर देना है। ये जो हमारा लिखा हुआ है ना W1, W2, इन W की जगह हमें क्या लिख देना है, रो वी जी लिख देना है। तो लिख के दिखाओ, देखो सबसे पहले हमें गामा वन तो पता ही है, हमें सबसे पहले वाली surface tension तो पता ही होती है क्योंकि हमने नॉन लिक्विड की ली थी। तो W की जगह क्या लिखना है, रो वी जी, तो rho V G divided by two pi r N one, two pi r N one, rho V G divide by two pi r N one. देखो ये लिखा है क्या, Rho V G divide by two pi R N one. Okay, ये रो है यहाँ पर, ये रो बना रखा है इस तरह से, ये रो, ये वी है और ये जी है। चलो सेकंड में पुट करो, ये जो W है जिसका मतलब है रो वी जी, इसको W2 में पुट करो तो गामा टू ये जो दे रखा है इक्वल्स टू W2 की जगह क्या रख दोगे, रो वी जी डिवाइड किससे करोगे, two pi R N two से, two pi R N two. ठीक है, तो यहाँ पे आपको लिखा है rho V G two pi R N two. अभी आपने सिंपल सा क्या करना है, यहाँ पर आपको दोनों इक्वेशन दे रखी है। सबसे पहले आपको दे रखी है गामा वन वाली, सेकंड आपको दे रखी है गामा टू वाली। ओके, गामा वन आपको पता है क्योंकि आपने निकाला हुआ है, आपको पहले से ही पता था वाटर का कितना होता है surface tension. गामा टू आपने फाइंड आउट करना है, तो आपको यहाँ पे सिंपली कंपेयर करके एक रेशियो बनाना है, gamma one upon gamma two equals to rho one upon rho two multiply by N two by N one. तो यहाँ पर आपको क्या क्या पता है, आपको यहाँ पर गामा वन पता है, रो वन रो टू पता है, और एन टू के केस में कितने ड्रॉप्स आए और वन लिक्विड के केस में कितने नंबर ऑफ ड्रॉप्स आए ये आपको पता है। और आपको निकालना क्या है, सिंपली आपको गामा टू फाइंड आउट करना है, we have to find out gamma two. ठीक है, तो यहाँ पर आपको गामा टू फाइंड आउट करना है, इसलिए मैंने अलग से कलर में दिखा दिया। यहाँ पर आपको ये फाइंड आउट करना है क्योंकि फर्स्ट लिक्विड का गामा तो हमें पता है, जो यहाँ की surface tension है वो तो हमें पता है क्योंकि हमने वाटर लिया था और हमें पता है कि वाटर की surface tension कितनी है, नंबर ऑफ ड्रॉप्स भी हमें उसका पता था। फिर जो हमने दूसरा लिक्विड लिया था उसका नंबर ऑफ ड्रॉप्स हमें पता था, पर ये गामा टू हमें नहीं पता, ये surface tension हमें नहीं पता, तो हम इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं। तो ये था आपका drop count method. Now next is drop weight method, और ये काफी सिंपल मेथड है। Drop weight method में क्या करना है, जो ड्रॉप गिरेगी उसका वेट कैलकुलेट करना है। जो ड्रॉप गिरेगी उसका क्या करना है, वेट कैलकुलेट करना है। ऊपर आपने क्या किया था, ड्रॉप काउंट करी थी कि कितनी ड्रॉप गिर रही है। जो नेक्स्ट मेथड है Drop weight method, यहाँ पर आपको ड्रॉप का वेट कैलकुलेट करना है कि कितना वेट है ड्रॉप का। ओके, तो हमने यहाँ पर दो लिक्विड लेने हैं। अगेन देखो मैंने यहाँ पर मेंशन भी किया हुआ है कि आपको ड्रॉप का वेट पता करना है और आपको सेम फिनोमिनन करना है, पूरी प्रोसेस सेम करनी है। सबसे पहले आपको यही मीटर लेना है और यहाँ पर दो ही लिक्विड लेना है, एक लिक्विड जिसका surface tension आपको पता है, दूसरा लिक्विड जिसका surface tension आपको नहीं पता है। तो सबसे पहले उस लिक्विड को फिल करना है जिसका surface tension आपको पता है, ए पॉइंट तक फिल करना है, फिर उसकी ड्रॉप यहाँ पे गिरानी है आपको बी पॉइंट तक, और जो ड्रॉप गिरेगी उसका वेट काउंट कर लो। फिर जो दूसरा लिक्विड है सेम उस लिक्विड को यहाँ पे फिल करो, फिल होने के बाद ए तक आएगी। फिर आपने क्या करना है, बी तक उस लिक्विड को गिराना है, उसकी ड्रॉप का वेट काउंट करना है। ये जो दूसरा लिक्विड है इसकी surface tension आपको नहीं पता, पहले लिक्विड की आपको surface tension भी पता है और ड्रॉप का वेट भी पता लग गया, पर जो दूसरा लिक्विड है उसकी surface tension आपको नहीं पता, पर ड्रॉप का वेट तो आपको आइडिया लग जाएगा।
ठीक है, तो बस यहाँ पर ड्रॉप के वेट के बारे में बात की गई है, बाकी सब कुछ सेम है। वहां पे काउंटिंग की हुई थी और यहाँ पे वेट की हुई है। तो W1 का मतलब है कि weight of drop with non surface tension, मतलब सबसे पहला लिक्विड जिसके surface tension आपको पता है वो है W1। W1 मतलब W का मतलब वेट, और वेट किसका, ड्रॉप का, और कौन सा सॉल्यूशन है जिसकी surface tension आपको पता है। जबकि W2 एक ऐसा सॉल्यूशन है जहां पर surface tension अननोन है, आपको नहीं पता, बस आपको वेट पता है। ठीक है, तो जैसा कि आप सभी जानते हैं जो कैपिलरी होती है वहां पर जो सरकमफ्रेंस होता है उसका टू पाई आर. ठीक है, तो यहाँ पर आपको पहले केस में दे रखा है two pi r gamma one, gamma one surface tension के लिए दे रखा है। फिर आपको सेकंड केस में दे रखा है two pi r gamma two. तो गामा वन तो आपको पता है, पहले लिक्विड का surface tension आपको पता है, दूसरे लिक्विड का surface tension आपको नहीं पता। तो यहाँ पर आपने लिख देना है gamma one and gamma two की फॉर्मेट में। तो गामा वन को जैसे ही मैं लिखूंगा तो ये two pi r W one के नीचे चला जाएगा, W one upon two pi r. और गामा टू को जैसे ही मैं लिखूंगा तो ये जो टू पाई आर है ये डिवीजन में चला जाएगा डब्ल्यू टू के, तो W two upon two pi r. फिर यहाँ पर हम करेंगे gamma one upon gamma two, तो गामा वन है W one upon two pi r और गामा टू है W two upon two pi r. ठीक है, अभी यहाँ पर कैंसिल कर लीजिए टू पाई आर से टू पाई आर, तो बचेगा यहाँ पर gamma one upon gamma two equals to W one upon W two. तो इस तरह से आपने यहाँ पे पता कर लेना है, क्योंकि गामा वन तो आपको पता ही है, सबसे पहले surface tension तो आपको पता ही है पहले लिक्विड की, फिर डब्ल्यू वन आपको पता ही है, डब्ल्यू टू आपको पता ही है, आपको सिंपल से निकालना है हमारा गामा टू। तो गामा टू निकालना है मतलब surface tension निकालनी है, और surface tension हम अननोन लिक्विड की निकाल रहे हैं। तो ये हो गया आपका वेट वाला method, drop weight method. Okay, now next method है आपका wilhelmy plate method, और यहाँ पर काफी सिंपल सा मेथड है ये। यहाँ पर एक लिक्विड में आपको लगा देनी है रेक्टेंगुलर प्लेट, जैसे ये लिक्विड है, और इस लिक्विड के अंदर आपने क्या करना है, एक रेक्टेंगुलर प्लेट को प्लेस करना है इस तरह से। और जैसे ही आप प्लेट यहाँ पर प्लेस करेंगे तो यहाँ के जो वाटर के मॉलिक्यूल होंगे वो इसको डाउनवर्ड पुश करेंगे, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको कहा था वाटर के जो या फिर लिक्विड के जो अपर मॉलिक्यूल होते हैं उन पर डाउनवर्ड फोर्स लगता है, यही surface tension है। अब हमें क्या करना है, इस प्लेट को पुल करना है। तो हम जितना प्रेशर से पुल करेंगे, कम से कम इतना प्रेशर से हमें पुल करना होगा, इतने फोर्स से हमें पुल, पुल करना होगा कि ये प्लेट जो है यहाँ से हट जाए।
तो यहाँ पर आपको दिखा रखा है, यहाँ पर मैंने लगा रखी है एक रेक्टेंगुलर प्लेट, ओके। और ये रेक्टेंगुलर प्लेट पे क्या हो रहा है, यहाँ के जो मॉलिक्यूल है ये डाउनवर्ड फोर्स लगा रहे हैं। अपर मॉलिक्यूल जो है वाटर के वो रेक्टेंगुलर प्लेट को डाउनवर्ड फोर्स लगा रहे हैं, उसको नीचे खींच रहे हैं। और हमें क्या करना है, इसको फोर्सफुली ऊपर करना है। तो हमें कम से कम इतना फोर्स तो लगाना पड़ेगा जो कि इन मॉलिक्यूल के डाउनवर्ड फोर्स से ज्यादा हो। देखिए मैं आपको और अच्छे से समझाता हूँ। जैसे मान लीजिए यहाँ पर रेक्टेंगुलर प्लेट रखी हुई है और नीचे है वाटर के मॉलिक्यूल और ये वाटर के मॉलिक्यूल इसको डाउनवर्ड ले रहे हैं। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पर इतना फोर्स लगाना पड़ेगा कि मैं इस प्लेट को ऊपर ले लूँ। तो ऐसा फोर्स मुझे लगाना पड़ेगा जो कि इस वाटर के मॉलिक्यूल का फोर्स बंद कर दे, कम कर दे और ये प्लेट जो है वहां से डी अटैच हो जाए। तो उसी मोमेंट को हम कहेंगे कि ये इसका surface tension है। कैसे पता लगा हमें? क्योंकि यहाँ पर जो वाटर का डाउनवर्ड फोर्स है और वो ही हमने अपवर्ड उतना ही लगा दिया तो हमें पता लग जाएगा कि हाँ ये surface tension है। समझ गए आप कि जो वाटर का नीचे फोर्स लग रहा है हमें उसके काउंटर अटैक में ऊपर से फोर्स लगाना पड़ेगा और ऊपर से उतना ही फोर्स लगाना पड़ेगा ताकि वो वहां से डी अटैच हो जाए। तो जिस फोर्स पे वो डी अटैच हो रहा है, जिस फोर्स पे ये प्लेट अलग हो रही है, उसी फोर्स को हम कहेंगे कि यहाँ पर ये surface tension है, इतना surface tension जरूरी है। तो वो फोर्स से हमें पता लग जाएगा। यहाँ पर ये सारी थ्योरी मैंने लिखी हुई है। Put rectangular plate in liquid whose surface tension has to be find out. उस लिक्विड में हमने रखा है जिसका surface tension हमें पता करना है। Now surface tension is applied on plate which pulls downward. और जैसे कि मैंने आपको कहा जो यहाँ के वाटर के मॉलिक्यूल है वो surface tension लगाएंगे जिसकी वजह से ये प्लेट जो है नीचे जा रही है। Now we pull the plate outward with the same force so the surface tension oppose it. ठीक है, हमें क्या करना है, इसको बाहर खींचना है, बाहर निकालना है इस प्लेट को। और इस प्लेट को हम बाहर निकालने के लिए फोर्स अप्लाई करेंगे तो हमें पता लग जाएगा कि इतना फोर्स चाहिए। तो जिस पॉइंट पे हमें पता लगेगा हम बता देंगे कि ये इसकी surface tension है। देखो यहाँ पर the force with which we pulled out plate from liquid is same as surface tension of liquid. Okay, चलिए नेक्स्ट है आपका ring detachment method. तो यहाँ पर भी ये सिंपल सा है। वहां पर आपने क्या करा था, एक रेक्टेंगुलर प्लेट रखी थी, यहाँ पे आपने क्या कर देनी है, एक रिंग रख देनी है, बस सिंपल सा है। यहाँ पर देखिए रिंग प्लेस कर दी, ये सैंपल रख दिया, सैंपल जिसका हमें पता करना है surface tension कितना होता है, और यहाँ पर रिंग लगा दी है। अब हमें क्या करना है, इस रिंग को वापस पुल करना है और जितने फोर्स से हम पुल करेंगे हमें पता लग जाएगा। तो फर्क क्या है रिंग वाले में और wilhelmy plate method में। तो देखिए इस प्लेट मेथड में यहाँ पर आपको रेक्टेंगुलर प्लेट है, वहां पर एक रिंग है। यहाँ पर फॉर्मूला कुछ अलग है और वहां पर रिंग की वजह से फॉर्मूला अलग निकल के आएगा। सबसे पहले एफ का मतलब है डी अटैचमेंट फोर्स, मतलब इतना फोर्स लगाओ कि वो रिंग जो है वहां से हट जाए, डी अटैच हो जाए।
और यहाँ पर R one and R two है, यहाँ पर दो रेडियस है। अब आप बोलोगे दो रेडियस किस लिए है? तो एक तो रिंग की इनर रेडियाई, एक आउटर रेडियाई। जो यहाँ पर रिंग लगी हुई है, एक तो इसकी इनर रेडियस, एक इसकी आउटर रेडियस, ये फर्क है। ऊपर आप देख सकते हैं सेम ही रेडियस थी, कुछ मतलब नहीं है, एक रेक्टेंगुलर प्लेट लगा रखी है, उसको डी अटैच करना है सिंपल सा। पर नीचे आप देखिए यहाँ पर जो ring detachment method है, इस रिंग में एक तो इनर रेडियस होगी इसकी और एक इसकी आउटर रेडियस होगी। तो यहाँ पर मैंने आपको लिखा है, एक तो होगी इनर रेडियस, एक होगी outer radius of the ring. तो फाइनली जो निकल के आएगा फॉर्मूला वो आएगा गामा इक्वल्स टू, गामा का मतलब हो गया यहाँ पर surface tension equals to F upon two pi R one plus R two. ठीक है, क्योंकि सरकमफ्रेंस कितना होता था टू पाई आर, पर यहाँ पर आर वन आर टू लिखा है क्योंकि एक तो इनर रेडियस है, एक आउटर रेडियस है और फोर्स लगाना पड़ेगा, तो ये सब मैंने आपको लिख के दिखा दिया। तो ये सारी मेथड्स थी और ये काफी इंपॉर्टेंट मेथड्स थी जिससे आप surface tension का पता लगा सकते थे। आई होप आपको क्लियर हुए होंगे सारी मेथड। सबसे पहले कैपिलरी देखी, फिर ड्रॉप काउंट, फिर वेट वाला देखा, फिर हमने देखा wilhelmy plate method, उसके बाद हमने देखा ring detachment method. I hope आपको सारे मेथड क्लियर हुए होंगे। अगर आपको और लेक्चर चाहिए तो आप प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं और सब्सक्राइब का बटन दबा सकते हैं ताकि और लेक्चर मैं आपके लिए लेकर आता रहूं इसी बेस्ट एक्सप्लेनेशन के साथ। एंड जिसने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया वो टेलीग्राम ज्वाइन कर ले, क्योंकि टेलीग्राम पे सारी अपडेट्स आपको मिलेगी। Have a nice day, thank you.